नमस्कार दोस्तों मैं चन्दन कुमार एक बार फिर आपका स्वागत करता हूँ अपने यूट्यूब चैनल सहोस आप सलूसंस पर और आप देख रहे हमारा एंग्लेश सेवेन का फूल टूटोरियल दोस्तों जैसा कि पिछले वीडियो में हमने देखा कि deste P क्लाइन में बहुत सारे वीवर्स के हमारे पास मैसेज और मेल्स आये हैं कि डिफरेंस क्या होता है HTTP और HTTP क्लाइन्ट में तिसलिए मैं वीडियो बना रहा हूं कि आपको यह पता चले कि पहले ही था फिर HTTP क्लाइन्ट आया जो 4.3 प्लस वर्जन के बाद आ गया तो क्या डिफरेंस है क्या में डिफरेंस है और कोडिंग में कहां पर होता है कहां पर क्या चेंज करना होता है इन सारे चीज़ों कर देखेंगे तो दोस्तों इससे पहले कि मैं इस वीडियो टुटोरियल को स्टार्ट करूं मैं आपसे request करना चाहूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो करेंड़ी आप सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि मेरे आने वाले हर वीडियो का notification आपके YouTube आप और email मिलती रहे तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो इंपोर्ट करते हैं और यह जो है दोस्तों 4.3 के बरजन जो आया उसमें आया था और इस पैकेज के अंदर मिला और और common.htp package के अंदर कि इस लाइब्रेरी बोलते हैं अंदर इस लाइबरेरी के अंदर यह मिलता है इसको को इंपोर्ट करना होता है हमें राइट और अगली बात यह है दोस्तों कि क्या क्या इसमें अप्ग्रेट किया गया राइट कौन-कौन से से इम्प्रूव्मेंट आये तह आप इसमें देख सकते हैं कि पहले-दनम्बर प्री मोर्डेटी। response object है response response और request object बनाया गया interceptor लाया गया दोस्तों इसमें मिन्स की interceptor क्या करता है कि middleware logic को क्या करता है कि insert करता है pipeline में मिन्स की दोस्तों interceptor एक बहुत important topic है यह क्या इसमें क्या करते हैं कि दोस्तों कि हम request response को हम edit modify कर सकते हैं तो उसको हम एक अच्छे से देखेंगे दूसरे वीडियो में इंटरसेप्ट क्या होता है इसके बाद progress event पर हम क्या करते है request response को भी हम get कर लेते हैं राइट टाइप होता है event फैरिंग होता है synchronous response body access होता है इसमें यह जेस्टन बोड़ी और जेस्टन बाइड डिफॉल्ट का जो होता है उसको एक्सप्रिश्टली पार्स कर देता है राइट उसके बाद होता है दोस्तों कि अटोमेटिक कनवर्जन करता है जेसन अब्जेक्ट का और पोस्ट रिक्वेश्ट वरिफिकेशन भी करता है यह सारी चीज़े जो 11 मैंने डाल रखा है है इंप्रूइमेट बीनिंफीट्स आप यह ही चेंज हुए थे http और http क्लाइंट तो रैट उसके बाद बात होती है दोस्तों कि कोडिंग में कहा हम चेंज करें रैइड क्या करना होता है क्लाइं क्लाइं मोड्यूल इंपोर्ट करना होता है जो कि हमें एंगुलर के कमन के अंदर से मिलता है अगर बात करते हैं और इसको इंपोर्ट करने के बाद हमें इंपोर्ट के अंदर इसको टिक्लेर करना होता है रेच्टर करना होता है और यहां पर http module की बात करें तो हमें डिरेक्टली एंगुलर का अंदर http folder का अंदर मिल जाता है यहां पर http module के वहल इंपोर्ट करना होता है और पीछे आप देख लिए यहां पर http में http client module करते हैं और http में http module import करते हैं यह में डिफ्रेंस है आपको ध्यान देना होगा राइट अगला होता है दोस्तों की कोडिंग में जो हम इसको service मिनाते हैं तो http client को import करते हैं यहां पर module इंपोर्ट कर रहे थे हैं यहां पर http client करते हैं http के अंदर होता है यह इसको यहां पर इंजेक्ट करते हैं http की क्लाइन न्यजेक्ट का राइट अगर http होगा तब यहां पर देखिएगाorse इसका यहां पर यहां पर मॉड्योल में क्या होता है दोस्तों कि हमने हैं अब क्लाइंट मोडियूल को इंपोर्ट करते हैं और इक फिर मैं आपको रिपीट कर दूंग कौन-कौन से रिम्प्रूव्मेंट आये जो कि देने में बात है दोस्तों कि बहुत सारे question पूछे जाते हैं इंट्रिव्यू में यह कि क्या का improvement किया गया था आप इसको note कर सकते हैं ताकि आप अच्छे से इसको पर्षन के याद रखें means कि यहाँ पर अब्जेक्ट जो होता है response और request को इसको immutable बनाया गया इंटर्सेप्टर लाया गया कि हम अपने request और response को भी middleware logic में चेंज कर सकें इंसर्ट कर सकें वहाँ पर यहाँ पर हम middleware logic को insert करने के बात हो रहें दोस्तों means कि हम request और response को भी हम edit और modify कर सकते हैं इंटर्सेप्टर के थ्रू तो मैं आपको बताऊंगा दूसरे वीडियो में उसके बाद progress events for both request and response request and response के दोनों के लिए progress events लाया गया इसमें राइट उसके बाद इसको typed किया गया event firing किया गया synchronous response body access के लिए इसको किया गया इसके बाद support json body type and json by default and now no need to express facility passed इसको आप पार्स करने की जूरत नहीं होगी या डिफोल्ट हो गया इसका राइट उसके बाद automatic conversion हो गया from json to an object json come directly automatic conversion कर सकते हैं सब्सक्राइट में post request verification request verification कर सकते हैं इसको रिक्वेस्ट उजाने के बाद verify कर सकते हैं इसको राइट उसके बाद plus best testing framework means कि टेस्टिंग के लिए भी ये दोस्तों बहुत easy कर दिया गया इसको और simplified syntax for headers headers से हो जाता है उसको भी simplify किया गया और एक चीज और होता है इसमें error handling भी easily use कर लेते हैं राइट तो दोस्तों यह सारी चीजें हैं ACTP और ACTP क्लाइंट में difference means कि यह सारी चीजें ACTP में नहीं था और coding को भी मैंने दिखाया कहां कहां आप पर coding में change करना होता है फिर भी आपके माइन में कोई confusion हो दोस्तों तो हमारे comment box में जरूर शेयर करें और आपके confusion कमदूर करेंगा अगले वीडियो में एक चीज और आपको बता हूं दोस्तों कि अगले वीडियो में लेंगे अगले टॉपी के साथ